हां तो बच्चो , स्टार्ट करते हैं physics की एक और ब्रांच को जिसका नाम है optics जब हम बात करते हैं optics की तो, हम बात करते हैं light की और उसकी properties की ठीक है , तो optics को अगर हम इसकी टेक्निकल टर्म में में इसकी definition सोचे तो वो क्या है Optics is the branch of physics that studies the behavior and properties of light including its interaction with matter and construction of instruments that used or detected मतलब भया हम ये भी देखेंगे हापर कि किस तरीके के instruments बने जिनसे हम light को detect कर सके और light को use कर सके ठीक है तो Optics को दो branch में बाठ दिया हमने एक है Ray Optics एक है Wave Optics हम जानते हैं light dual nature दिखाती है ठीक है इस पर हमारे एक chapter भी है तो dual nature में हमारे पास दो nature आते हैं एक तो आता आपका particle nature और एक wave nature तो उसी के उसी के reference से हमने क्या किया आपके Optics की दो branch कर दी एक तो Ray Optics और एक Wave Optics ठीक है 10th class में हम थोड़ा सा Ray Optics देख चुके है आपको यह आप से पूछे Optics क्या है तो आपने का भी है study of light और light क्या है kind of energy ठीक है और light का सबसे छोटा particle क्या है वो है photon तो smallest particle क्या है light का photon और photon का plural क्या होता है photo ठीक है photo term पे ध्यान देना यह कुछ नहीं है यह plural है photon का और Ray का मतलब क्या है जब बहुत सारे photo एक line में चले और beam का मतलब क्या है बहुत सारी rays ठीक अब optics का यह जो optics की जो पहली ब्रांच है Ray optics हम इसकी बात करेंगे इस chapter में अभी देखते हैं इस ray optics में आता क्या क्या है देखो यहां हम बात करने वाले हैं reflection की reflection के अंदर आपका आजाता है plane mirror spherical mirror उनके ray diagrams यहां तक का portion और या mirror formula relation between radius और focal length magnification refraction refractive index real depth apparent depth total internal reflection application of total internal reflection snail's law ठीक है reflection at curved surface lens के बारे में thin lens formula lens maker formula power of lens combination of lens prism के बारे में तो आप देखो कि यह इसे काफी हिस्सा यानि कि approximately 60% तो आपने 10th class में पढ़ा था अब बस उसी को elaborate करेंगे और उनकी derivation वागेरा देखेंगे ठीक है यह पूरा चैप्टर आपका ब्रीफ है देखो यह आपे यह एक mind map सा बना दिया इसका ठीक है आगे चलते हैं जो ऐसी चीज़े देखनी हो न बिटे इनको लिख लिया करो वीडियो पॉस करके बात आती है ray optics की तो ray optics की जब हम बात करते हैं तो एक property हमने पढ़ी थी rectilinear property यानि की light सीधा चलती है यह छोटी class में पढ़ा आपने 8 या 9 में तो वहाँ पर ऐसे cardboard लगा देते हैं और उनमें hole कर देते हैं जब तक यह cardboard ऐसे लगे रहेंगे तब तक तो light आपको दिखाई देगी लेकिन अगर एक cardboard लगाया जिसमें hole यहाँ पर है तो आपको light दिखाई नहीं देगी यह property है rectilinear property लेकिन अगर मैं कोई एक कमरा लूँ ठीक है जैसे एक कमरा दिखाई देरा आपको और उसमें यह door है और हम जानते है door के नीचे थोड़ा सा gap है और कमरे के बाहर light जल रही है तो वो बाहर जलने वाली light उस gap से थोड़ी बहुत अंदर पहुँच जाएगी और पूरे room में फैल जाएगी तो उस पूरे room में जिसके अंदर light का कोई भी source नहीं है perfect blackout नहीं होगा लाइट sound के जैसा behave कर रही है जैसे आप जानते है sound जो है अगर आपको ऐसा बैरिगेट लगा दो बीच में जिसमें थोड़ा बहुत भी गैप हो तो उस gap से पार हो जाता है sound ठीक है तो उसी तरीके से light भी एक medium से एक room से दूसरे room में जा रही है इसका मतलब ये wave की form में यहां से pass out होई होगी ठीक है अब हम optics में पढ़ेंगे क्या क्या reflection, reflection, diffraction, deviation, dispersion ठीक है चलो आगे चलते हैं अब हम बात कर रहे हैं reflection की reflection होता क्या है bounce back of light from reflecting surface अब important बात पर धान देना in same medium medium same रहेगा बिटा वापिस आजाना उसी medium में light का ठीक है जैसे ये एक light आई एक ray आई और इधर चली गई medium तो यह है ये आपका normal नाम देखो ये है आपका normal ये है incident ray ये है रिफ्लेक्टिड रे और ये है रिफ्लेक्टिंग सर्फिस ठीक है अगर सर्फिस स्मूथ हो तो complete reflection हो जाएगा और अगर सर्फिस रफ हो तो यहाँ पर थोड़ा सा absorption भी होगा और वो आई और आर वाला जो एंगल है वो भी नॉर्मल ये हमें ढंग से नहीं मिलेगा तो आई और आर भी गड़बल करेंगे ठीक है अब इससे बिलकुल अलग reflection क्या होता है यह होता है bending of light यह होता है bending of light when light moves from medium one to another ठीक है जैसे मैंने यहाँ पे एक glass slab लिया इस glass slab में medium two है और इसके बाहर medium one है light एंटर करी जब बाहर से वो light एंटर कर रही थी तो वो normal की तरफ bent हो गई towards the normal वो light bent हो गई और जब वो वापस जा रही थी तो away from the normal bent हो गई फिर दुबारा दूर चली गई तो अब आपने सोचा कि भाईया यह light सीधी सीधी तो चल नहीं रही इसको ऐसे जाना थी यह था यह ऐसे क्यों नहीं गई तो उसका reason क्या है medium का change होना और क्या क्या चीज़े हैं वो अभी हम इसके topic पे समझेंगे जब हम बात करेंगे reflection की तो हमारे पास दो property दिखाई दी light एक medium से दूसरे medium में चाते वक्त अपने आपको bent कर लेती है और light एक ही medium में bounce back करती है यह यह दो बाते तो समझ में आ गई अब हम बात करते हैं reflection की reflection same medium में होता है तो reflection में एक चीज़ ध्यान रखनी है medium same रहेगा plane surface पे ही होगा तब ही आपका यह i और r वाला law काम करेगा यह क्या law है मैं बताता हूँ देखो laws of reflection पहला law incident angle और reflected angle i और r equal होने चाहिए और दूसरा law जो आपकी incident ray है और जो आपकी reflected ray है और जो आपका normal है incident ray reflected ray और normal तीनों एक plane पे होनी चाहिए एक point पे नहीं का बेटा मैंने एक plane पे ध्यान रखना एक plane पे होनी चाहिए अब बच्चा कहें का भईया इसका normal क्या है बेटा क्या दिक्कत है यहां एक normal बना लो एक यहां पे normal बना लो ठीक है तो यहां का जो i है यहां के r के equal होगा यह बटा मैंने हाथ से बनाए इसलिए थोड़ा बहुत angle का difference होगा उसको मत observe करना बस यह समझ लो यह वाला जो incident ray है वो इस वाले या किसी भी reflected ray के बराबर ही angle subtract करेगा अगर plane same है तो देखो ठीक है अब plane same है नहीं तो अब i is equals to r नहीं लगेगा point same होना जरूरी नहीं है कुछ बच्चे सोचते एक ही point पे बनना चीए नहीं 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 लो ध्यान से पढ़ो वो same point नहीं same plane की बात कर रहा है ठीक है आगे चलते है अब वो कहता अगर मैं plane mirror की बात करूँ तो जड़ा देखना इस mirror को इस mirror में अगर मैं इसकी शकल ये जो भी कोई आदमी खड़ा है इसको मैं इस mirror के पीछे देखो तो वो same height का दिखाई देगा virtual दिखाई देगा और same distance भी दिखाई देगा अगर mirror से यहां तक का distance 10 cm है तो mirror से image का distance भी 10 cm होगा image virtual होगी plane mirror का radius infinite होगा ये छुट-छुटी बाते ध्यान रखना plane mirror का focus वो भी infinite होगा ठीक है एक बेटा chemistry में न टॉपिक था optical isomerism वहाँ पे हमने ये देखा था कि A को ऐसे रखो तो वो optically inactive दिखता है लेकिन ऐसे रखो तो optically active दिखता है ये optically inactive है और ये optically active है क्यों मैंने इनका क्या change किया क्योंकि A तो A ही है मैंने इनका plane of polarization change कर दिया क्या change कर दिया plane of polarization ठीक है चलो यहां तक समझ आ गया अब यह आपको दिखाई दे रहा होगा एक sphere इस sphere में से अगर मैं ऐसी surface cut कर लूँ अच्छा कुछ बच्चे कहते है भाई यह sphere नहीं circle है बेटा जिस notebook का हम इस्तमाल कर रहे हैं वो 2D है तो यहां पर 3D आपको imagine करना पड़ेगा तो यह एक sphere है जिसमें से दो curvature या circular part कट किये गए है ठीक है एक यहरा curve 3D है इसलिए से curvature कहते है जैसे यहां दिखा रखा कि भाई इसमें से यह कट कर लिया और फिर यह बना दिया अब यह क्या है convex या कनके वो तो depend करता है मैं shading कहांबे करूँगा अगर मैंने इसके इधर shade किया तो इस वक्त तो यह दिखाई दे रहा है आपको convex 10 में बढ़ा था ना और अगर मैंने इधर shade किया तो यह क्या दिखाई दे रहा है concave तो convex और concave किस चीज़ पर depend करता है कि मैं shade कि इधर से करता हूँ मतलब इसकी reflecting surface कौन सी छोड़ता हूँ अगर यह वाली reflecting surface छोड़ता हूँ अंदर वाली तो concave और अगर बाहर वाली reflecting surface छोड़ता हूँ तो convex खतम बात अब एक बार इसके बारे में धंग से समझ लेते हैं देखो when light rays strike the boundary of two medium such as air or glass a part of light is bounced back देखो कितने बड़िया बात बोली है जब light strike करती है दो medium पे और एक part उसका वापिस आ जाता है तो वो part जो वापिस आता है वो reflected कहलाता है bounce back into the same medium बार बार बोल रहा हूँ है same medium पे ध्यान दो this is called reflected light क्या ये deviation भी बता रहा है बिल्कुल बता रहा है अगर मैं इस light को extend कर दो जड़ा ध्यान देना अगर मैं इस light को extend कर दो तो आप देखोगे कि इसको तो सीधा यहां जाना था यह यहां चला गया तो यह कितना angle deviate करा अपने path से इसे बोलते है angle of deviation अपने path से deviate होना ठीक है prism में समझेंगे आपके पास दो तरीके के reflection है एक है regular और specular regular का मतलब क्या होता है यह जो दिखाई दे रहे हैं आपको normal इस तरीके का reflection ठीक है आई और आर वाली बात जिसमें आराम से दिखाई देती है और यह diffused का क्या मतलब है diffused reflection का क्या मतलब है जब surface rough हो ठीक है जिससे उसे reflection करना है वहाँ पर reflection rough होगी तो direction regular नहीं रहेगी क्या direction regular नहीं रहेगी और इसे कहते हैं diffused reflection इसके बाद laws of reflection जो पीछे बताये थे उनको यहाँ पर एक बारी फिर से देख लो यह देखो यह law का क्याता है incident ray और reflected ray और normal एक plane पर आने चाहिए और यह law का क्याता है i equals to r होना चाहिए surface चाहे वो spherical हो चाहे वो plane हो कोई दिक्कत नहीं है देखो यह वाली surface तो भी पीछे हम पढ़के आ रहे हैं अब इस वाली surface को देखना बिटा यह dotted line से इसने क्या कर दिया इस curved surface पे एक tangent ड्रॉ कर दिया और उस tangent के इसाब से इसने एक normal ड्रॉ कर दिया यह रहा आपका curved surface पे tangent और यह रहा आपका इस tangent पे normal क्योंकि curved surface पे तो normal बन नहीं पायेगा फिर उसने यह incident ray और यह reflected ray ले ली ठीक है तो चाहे curved surface convex हो या curved surface concave हो ठीक आगे चलते हैं अब वो कहता है rectilinear propagation of light इसके बारे में ध्यान देंगे in homogeneous transparent medium light travel in straight line light चलती है सीधे सीधे when a light is incident normally on boundary after reflection it retrace its path जब वो सीधी आती है normal पे तो वो वापिस जाती है normal से क्यों i और r दोनों 0 होते है ठीक है ठीक है जैसे यह गई और यह आई यह गई और यह आई यह गई और यह आई इसलिए हम कहते हैं जब भी center से line pass करती है तो वो अपना path retrace करती है ठीक है यह गई और यह आई यह भी center पे जा रही है याद अच्छा ये virtual वाली बात भी बताऊंगा मैं कि कौन सा इसा virtual होता है कौन सा real होता है बड़ी important बात है frequency, wavelength, speed, change नहीं होती reflection में reflection में कोई भी चीज़ चेंज नहीं होती ना frequency, ना wavelength, ना speed अब वो कहता है eye is mostly sensitive for yellow light and least sensitive for violet and red light ये बात भी ध्यान रखनी है, yellow light की intensity सबसे ज्यादा मानी जाती है आपने देखा भी होगा taxi या कोई ऐसी चीज़े जो जैसे मान लो कोई advertisement कर रहा है तो वो yellow sheet पर बनाएगा आपनी चीज़े और taxi जो होती हो पीली इसलिए होती है ये आपने वो picture देखी होगी क्या थी, PK, वो कहता है मैं yellow helmet इसलिए पहन के बर रखता हूँ जिससे बगवान मुझे जल्दी देख ले ठीक है, scientific बात थी, बिल्कुल सही बात थी और violet और red जो होते हैं, ये बिल्कुल इनकी जो wavelength होती है, सबसे ज्यादा और सबसे कम होती है ठीक है, तो सबसे ज्यादा और सबसे कम, यानि कि सबसे topmost और lowermost की जो दोनो colored light है वो हमें कम दिखाई देती है, ठीक है, उनसे हमारी आँके कम sensitive होती है जो बीच की बिल्कुल yellow light जो आती है, बीच में आती है, उसके intensity सबसे ज्यादा होती है अब देखो, बोल बिड़ा है, due to this reason, commercial vehicles are painted with yellow color sodium lamp जो जो पीला होता है, are used in raw light reflection from the plane mirror, ये बेटा आपने 10th class में पढ़ा था, अगर कोई चीज ऐसी है तो वो उल्टी दिखाई देगी, बुल दिखाई देगी कि ने देगी, बड़ा मारकर यूज कर लिया, देखो, ये ऐसी थी, सीधी, और ये यहाँ पर उल्टी दिखाई दे रही है, ये हाथ आपको उल्टा दिखाई दे रहा है, clear, अब वो कहता है, ये बड़ी अच्छी में से लिए है, मैंने, बड़ा अच्छा लिखा हुआ है, क्या कहता है, अब plane mirror behave like a virtual, like a window to a virtual world, अगर आप इस plane mirror को देखोगे ना, तो पता है आपको क्या लगेगा, कि आप एक नकली दुनिया की, ये नकली दुनिया, ये वाली ये virtual world है, इसके अंदर घुज गए है, इस plane कुछ नकली दिख रहा है, पंका नकली, ये देखो, ये fan यहाँ पर है real, ये है virtual, ये रहा एक गमला, और यहाँ पर आपको virtual वो गमला दिखाई दे रहा है, ये सब कुछ असली नहीं है, ठीक है, और आपको कितना दिखाई देगा, जितना mirror होगा ना, उस से double range का दिखाई देगा, जैसे आपको कोई कहे कि भई, इस room में इतनी बड़ी wall है, ये पूरी की पूरी wall मुझे इस mirror में चीए, तो मैं कहूंगा ये mirror कम से कम इस पूरी wall की height का आधा होना चीए, अगर ये h है, तो इस mirror की height h by 2 होनी चीए, तब ही दिखाई देगा, नहीं तो मुझे दिख वो कहता है, मान लो, यह आपका mirror है, यह सबसे उपर वाला point है, वहां से light आती है, और इस mirror के बिल्कुल tip लगती है, topmost tip पे, और यहाँ पर मुळ जाती है, ठीक है, ऐसा यहाँ होता है, यह सबसे नीचे वाले पर लगती है, और यहां मुळ जाती है, तो नीचे वाले ने ये वाला पॉइंट दिखा दिया उपर वाले ने ये वाला पॉइंट दिखा दिया और ये सारा हिस्सा अगर टॉप टॉप वाला पॉइंट जो है जिसके हमें इमेज बनानी है वो आ जाए और जो लोवर मोस्ट पॉइंट है वो आ जाए तो इस मिरर में पूरी ये चीज द यह जो छोटा सा हिस्सा दिखाई दे आपको यह यह इसके एक वाल है और यह इसके एक वाल है अब यह पूरा कितना है यह distance कितना है यह जिसकी image बनाने जा रहे हो वो distance कितना है वो है h कितना है और अगर मैं यह देखूँ यह दोनों भी तो equal है अगर यह x है तो यह भी x है यह y है तो यह भी y है तो h कितना हुआ 2x प्लस 2y और height of mirror कितनी है x प्लस y देखो यह रही x प्लस y तो x प्लस y कितना हो गया h बाइ 2 क्योंकि इसमें से common दिखाई दे रहा है यह निकलता हुआ बोलो कोई दिक्कत असान है यह है यह है आपका mirror और यह है आपका जो परपल वाले marker से कर रहा हूं मैं object अगर मैं object में यह हिस्सा देखूं तो यह mirror की height के equal है और यह हिस्सें उतने ही है जितनी height बच्ची है mirror की जो green part में बनाई है ठीक है तो mirror exact उसका half हो गया की नहीं हो गया एक यह deviation वाली बात बता रखे देख ले न अगर कोई plane mirror है उससे मैं deviation कर रहा हूं तो कैसा deviation होगा यह line आई और इधर चली गई हो गया reflection एंगल है i और r equal लेकिन जो नीचे गई यह line वहां से total angle कितना बैठ रहा था है 180 तो आप कह सकते हो i plus r plus angle of deviation is equal to 180 तो angle of deviation कितना आ गया 180 minus i plus r लेकिन i और r तो equal होते हैं तो angle of deviation कितना आ गया 180 minus 2i या 2r ठीक है यही लिखा है इसमें देखो angle of deviation का formula अब वो कहता है अगर एक से ज्यादा mirror हो तो कैसे deflection होगा इदर आ जाओ इस पूरी figure को देखते हैं हमारा आम से यह रहा भाया आपका एक mirror अड़े ज्यादा बढ़ा हो गया यह yellow ठीक है और यह रहा आपका दूसरा mirror ठीक है और angle देखो कैसे है यह light eye और reflect कर गई और यहाँ से भी reflect कर गई दूसरे वाली side से कर गई बात को समझो यहाँ पर जो angle बना आपका बीटा वो इस बीटा के equal है वो तो i equals to r होता है ठीक है यहाँ पर जो बना alpha वो अलफा के equal है हाँ यह भी होता है इन दोनो mirror के बीच में कितना angle है ठीटा कितना angle है ठीटा ठीक है अब अगर आप इस ray को देखो यह तो इस ray में एक तो 2 बीटा angle आ रहा है और एक angle of deflection आ रहा है सेम यहाँ पर भी है नीचे वाले mirror में 2 अलफा angle आ रहा है और एक angle of deflection आ रहा है दूसरी equation 2 अलफा प्लस deflection is equal to 180 ठीक है अच्छा अब इस बात को समझना यह नॉर्मल है इस plane से और यह नॉर्मल है इस plane mirror से तो अगर यह बीटा है तो 90 मैनेस बीटा होगा यह अलफा है तो 90 मैनेस अलफा होगा और यह एक triangle है इसके अंदर यह प्लस यह ठीटा के एक वाल ह ठीटा तीनों 180 के एक वाल है ठीटा प्लस 90 मैनेस बीटा प्लस 90 मैनेस अलफा is equal to 180 तो यहां से आपको दिखाई दे रहा है यह यहां से ठीटा यहां छोड़के बाकि सारा दहिज उठाके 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 उदर ले जाओ तो 90 90 प्लस होके 180 मैनेस हो जाएगा 0 हो जाएगा अलफा प्लस बीटा आ जाएगा और अलफा प्लस बीटा ओपर भी दिखाई दे रहा है ओपर एक्वेशन क्या दिखाई दे रही है टू अलफा प्लस टू बीटा प्लस डेल्टा प्लस डेल्टा टू इस इक्वल्स टू 180 दिखाई दे रही है अब ज़रा कुछ जादे चोटा चोटा लिख दिया अब ज़रा इन दोनों equations को देखो इस equation को और इस equation को अगर मैं alpha plus beta की देगा है theta put कर दू तो एक मिन्टी दे गलती कर दी ना ये theta plus theta करा था तो 360 हो जागा है ठीक है तो relation आगया अगर मुझे mirror के बीच का angle पता हो तो मुझे उनके angle of deviation के बीच का angle भी पता चल जाएगा आया relation चले आगे अच्छा अब एक चीज और कितनी images बनेंगी जब हम दो mirror रखेंगे अगर 360 by theta ये angle है आपका theta दोनों mirrors के बीच का ये आपका दो mirrors के बीच का angle है अगर 360 by theta M है और even number है तो number of images होगी M minus 1 और अगर odd number है तो वहाँ दो case आएंगे पहला when object is not on bisector अगर object bisector पे ना रखाओ तो N M के equal होगा और अगर object bisector पे रखाओ तो N M minus 1 होगा bisector समझते है बटा इस angle को बिलकुल बराबर काटने वाली line ठीक तो यहाँ कुछ cases ले लिए इनको देख लेना कि theta क्या क्या होगा तो images क्या क्या होगी ठीक है यह वाला जितना भी topic है यह यह और यह यह CBSC में कमाता बेटा लेकिन mains में देखा गया है ठीक है चलो आगे चलते है बात आती है इसके बात curved surface की ठीक है अब curved surface का मतलब क्या है curved mirror का या curved surface का मतलब क्या है भई अभी हमने वैसे तो 10th में बढ़ा है और अभी भी थोड़ी दिर पहले बात की थी कि मान लो यह लो यह एक spherical surface का cut out है ठीक है तो उसमें मैंने तुमें कहा था कि बेटा यह टूड़ी है इसलिए दिखाई नहीं देता है उसमें एक ऐसा भी होता है पार्ट यह जैसा यहां दिखाई दे रहिए आपने हो देखे है कटोरी यह best part है चम्मच जो चम्मच होती है वो कुछ ऐसी होती है है ना उसके अंदर gap होता है अगर उसे पीछे से देखो चम्मच को तो वो convex mirror लगती है और आगे से देखो तो कनकेव mirror लगती है ठीक है जो तुम्हारी चम्मच होती है वो convex mirror या कनकेव mirror लगती है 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 ना देखो लेकिन जब हम 2D में बात करते हैं तो 2D में हम सिर्फ इस तरीके से देखते हैं अगर मैंने किसी कर्व सर्फेस के इस तरफ शेट किया तो वो बनेगा convex और अगर इस तरफ शेट किया तो वो बनेगा कनकेव mirror अब इसमें चीजे क्या क्या होती है अगर मैं इसकी यह यहाँ पर जो यह यह याद करो यह जो circle बनाया था मैंने यह अगर इसका side view लूँ ना मैं तो यह सीधा यह वाला हिस्सा यह ऐसा दिखाई देगा देखेगा तो इसका diameter होगा वो diameter ही aperture है aperture of mirror यह कहां दिखाई दे रहा आपको यह दिखाई दे रहा aperture देखो यह मैं बार बार समझा रहा हूँ यह 2D है और वो 3D है तो top view जो हम देखते हैं सामने से जब देखते हैं चम्मच को तो गोल दिखाई देती है और उसका बीच का diameter होता है वो aperture का role play करता है उस aperture से अगर आपने कोई line perpendicular खींची तो वो principal axis है क्या है वो principal axis है जिस पे मैं यह calibration करूंगा जिससे मुझे पता चले क्या है इसका center क्या है इसका focus ठीक है वगेरा वगेरा क्या है इसका pole एक बात बताओ यह निकला तो एक square से ही है तो square का कोई न कोई center भी होता होगा अब यह गलती तो नहीं करोगे न अब जैसे मानलो यह इधर है तो center तो इधर ही होगा अंदर यह थोड़ा बड़ा बनाना पड़ाएगा पेच के बाहर चला जाएगा यह देखो center नहीं होगा न तो जिस तरफ curve है उस तरफ center आएगा जिस तरफ curve है उस तरफ center आएगा ठीक है और अभी के लिए समझ लो center से pole तक के distance का अगर आप half करोगे तो आपको focus मिल जाएगा clear जरा देखो चाहो तो इसको note कर लो video pause करके फिर हम आगे बढ़ते हैं एक minute का time लो फिर हम आगे बढ़ते हैं चलें आगे अब बात आती है इनके sign convention के जरा ध्यान दो इस figure को देखो बिटा सब यह figure कैसे बनाई है मैं समझाता हूँ आपको पहले एक mirror लिया उस mirror पे एक principal axis बनाया principal axis perpendicular है aperture से इतनी बात समझाई अब इस principal axis पे center ढूंडा इस curve का ठीक है अब इस center का half क्या आपको मिल गया focus यहां पर मैं कहीं पे भी object रखता हूँ यहां पे यहां पे यहां पे तो मुझे उसकी image मिलती है क्या मिलती है जैसे यह image मिली है इसके लिए अब focus तक का distance कहलाता है focal length center तक का distance कहलाता है radius object तक का distance कहलाता है object distance और image तक का distance कहलाता है image distance U है object distance, F है focus, V है image distance, R है radius, ठीक है, बस खतम, चलो, अच्छा, सारी calculation पोल से start होगी, यह sign convention का पहला रूल है, और जितनी भी चीजें, यह incident radiation है, incident radiation की direction में measure होगी पोल से, वो positive होगी, इसका मतलब यह U तो negative है, क्योंकि यह तो उल्टा जा रहा है, arrow ही दिख रहा है आपको, यह F भी negative है, हाँ, यह V भी negative है, और यह R भी negative है, क्योंकि यह चारो, incident radiation की direction से opposite जा रहे हैं, ठीक है, चलो, अब मैंने आपसे कहा, यह बात तो समझा गई, कुछ बच्चे आसान करने के लिए, वो यह याद रख लेते हैं, कि इस पार्ट के इधर का सब कुछ negative, और इधर का सब कुछ positive, कोई दिक्कत नहीं है, यह यह कहूँ shaded पार्ट के पीछे जो भी आएगा, वो सब कुछ positive होगा, साइन कंवेंशन में, और इधर सब कुछ negative होगा, ठीक है, आजाओ, तो यह लिखा है साइन कंवेंशन में, पढ़ लेना खुद, अब ऐसा ही यहाँ पर है, यह है आपका mirror, अब center पीछे चला जाएगा, और focus भी उसका पीछे चला जाएगा, पोल से अगर मैं center तक का distance measure करूँ, यानि कि आपका radius, तो वो होगा positive, f तक का distance करूँ, यानि कि आपकी focal length, वो भी होगी positive, image तक का distance measure करूँ, यानि कि आपका image distance, वो भी होगा positive, तो यहाँ सिर्फ रह गया u negative, क्योंकि u की direction अब भी incident radiation से उल्टी है, v और incident radiation की same है, incident radiation और radius औ focus की same है, इसको देखो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, समझ आया, अब बुजो, चलो यह तो बात समझ में आ गई, इधर ध्यान दो, यह क्या है भाईया, रियल और वर्च्वल स्पेस, यह आपका plane mirror है, इस plane mirror के पीछे क्या है, वर्च्वल स्पेस, आगे क्या है, रियल स्पेस, यह आपका curve mirror है, वही, रियल और वर्च्वल, ठीक है, यह कलती से same ही copy कर दिया, देखो, ऐसा नहीं था, यह ऐसे बनना था, यह गल्द बना दिया मैंने, यह लो, एक में टुक करूँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, भाई यह क्या करा है, सिधा ही है, यहाँ शेडी होल्टी कर दी मैंने, देखना बटा, यह रहा आपका real, और यह रहा virtual, वर्च्वल हमेशा वहाँ होगा, मैंने बोला था न, जहां shaded पार्ट हो, देखो, यह रहा इसकी shading, इसकी shading इस तरफ है, mirror के, यह है, clear, ठीक है, अब object कैसे कैसे हो सकते है, क्या object भी real और virtual हो सकते हैं, हाँ जी हो सकते हैं, यह रहा आपका point object अगर इस हिस्से पर आता है, तो real, तो यहां से यह ray जा रही, लेकिन आपने का नई भीया, ray आ रही थी, mirror पर पड़ी, और पीछे जाके कहीं मिलेंगी, तो तुम्हारा object वर्च्वल हो जाएगा, अब मेरी बात सुनना, जब real object है, तो you होता है negative, और अगर object वर्च्वल हो तो you positive हो जाता है, टेंते तक तो आपने सिर्फ इतना ही समझा था कि, जो object होता है, वो हमेशा negative होता है, ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है, अब यह देखो, यह object, real है, तो इसका you negative है, और भी spherical दिखाए होंगे, चलो यह यह, आजाओ, image, अगर image की बात करूँ, तो मैं, यह रहा आपका object, यह रहा आपका object, और यह रही उसकी image, image बनी तो इसी side पे है, ना, अगर image इसी side पे बनी ना, बिटा, left side पे, तो real है, अगर image इधर बनेगी तो virtual है, फिर वही, अगर image real आती है, तो negative image, और virtual आती है, तो positive, ठीक, spherical surfaces के बारे में बता चुका हूँ, sign convention में आपको बता चुका हूँ, यह rules जो है, image formation के, वो हम लेंगे अब, अगले lecture में, तब तक के लिए रादे रादे,